कैसे आप सभी? स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे थे पंचतंत्र की कहानियाँ। तो आज की हमारी कहानी है एक सियार के बारे में, जिसका रंग जो है वो नीला हो गया था। तो उसने अपने नीले रंग का किस प्रकार से फ़ायदा उठाया उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अपनी कहानी को शुरू करते हैं। तो एक बार की बात रहती है, एक सियार रहता है जो भोजन की तलाश करता है और भोजन की तलाश करते करते वो यहाँ वहाँ भटकता हुआ एक गांव में घुस जाता है। तो वहाँ पर कुत्तों के एक झुंड ने उसे दौड़ा लिया और उस पर हमला कर दिया। तो कुत्तों के इस झुंड से वो बहुत ही डर गया वो सियार, और वो भागकर एक घर में घुस गया और सियार छिपने के चक्कर में एक हौदे में घुसकर छिप गया। हौदे में छुपने की वजह से उसका रंग नीला हो गया और जब वह बाहर निकला तो उसका नीला रंग देखकर कुत्ते उससे डर गए और डर के वहाँ से भाग गए। सियार थोड़ा सा सोच में पड़ गया कि मतलब जो कुत्ते अभी थोड़ी देर पहले मुझ पर हमला कर रहे थे वो अचानक से मुझसे डर कैसे गए। जब वो थोड़ा आगे बढ़ा और जब वो थोड़ा आगे बढ़ा और जंगल की तरफ पहुँचा तो वो देखता है कि जो और भी जानवर रहते हैं वो उसे देखकर बहुत ही डर जाते हैं और उन जानवरों को लगता है कि ये कोई बहुत ही शक्तिशाली जानवर, तो वो उससे डर कर भागने लगते हैं। तब सियार को समझ आया कि वह सब जो है वो उसके रंग से डर रहे हैं और उसने देखा तो उसका रंग जो है वो नीला हो गया था और वो समझ गया कि उसके रंग को देखकर वह सब डर रहे हैं। तो सियार बहुत ही चालाक बनता है और सोचता है कि क्यों ना मैं अपने इस रंग जो बदला हुआ है और उनके अंदर जो डर है उसका फ़ायदा उठाऊं। तो उसने जंगल के सभी जानवरों से कहा कि दोस्तों, आपको मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ईश्वर द्वारा भेजा हुआ दूत हूँ। तुम मुझे अपना राजा बना लो और मेरी आज्ञा स्वयं मेरी आज्ञा स्वयं ईश्वर की आज्ञा होगी। सभी जानवर को उसकी बात पर विश्वास हो गया। उन्होंने उसे अपना राजा मान लिया। उन्होंने उसे अपना राजा मान लिया और चतुर सियार जो था वो शेर और बाघों को अपने भोजन के लिए, भोजन लाने के लिए काम पर लगा दिया। सभी छोटे जानवर भी उसके ज़रूरत के सामान लाते थे और ऐसा कई दिन तक चलता रहा। फिर एक दिन सियार का एक झुंड वहाँ से गुजर रहा था। तो वो जो सियार का झुंड था वो अपनी आवाज़ निकाल रहे थे, मतलब उनकी आवाज़ थोड़ी सी हुआ हुआ टाइप की थी, तो वो हुआ हुआ आवाज़ निकाल रहे थे। और जबकि ये एक सियार था, ये अपनी आदत से मजबूर था, तो उनकी ये आवाज़ सुनकर वह खुद पे कंट्रोल नहीं कर पाया और ये भी हुआ हुआ करने लगा। सभी जानवर समझ गए कि ये कोई नीला जानवर या फिर ईश्वर का भेजा हुआ दूत नहीं है, बल्कि ये एक मामूली सा सियार है जो हम सबको बेवकूफ़ बना रहा है।
सभी जानवर बहुत ही गुस्साए क्योंकि इतने दिनों से वो उनसे काम करवा रहा था। शेर जो कि जंगल का राजा होता है, उससे वो काम करवा रहा था। तो उन लोग को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने उस सियार की खूब पिटाई की। तो फ्रेंड्स, ये एक छोटी सी कहानी थी, लेकिन हमें इससे ये सीख मिलती है कि अपने वास्तविक स्वरूप को कभी छिपाना नहीं चाहिए और झूठ ज़्यादा दिन तक टिकता भी नहीं है। झूठ आप चाहे जितनी भी सफाई से बोल लें, चाहे जितने दिन छुपा लें, लेकिन वो ज़्यादा दिन तक छिप नहीं सकता है और लास्ट में सच्चाई सामने आ ही जाती है। तो और सियार ने जो भी किया बहुत ही गलत किया। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप।